हेलो दोस्तों, welcome back to Mona loves food. आज हम अपनी रेसिपी में बनाने वाले हैं गुराम। जी हाँ दोस्तों, गुराम जो होती है वो खाने में बहुत ही चटपटी और स्वादिष्ट होती है, क्योंकि ये कच्चे आमों से बनकर तैयार होती है। और ये जो रेसिपी है ना दोस्तों, ये काफ़ी यूनिक है और आपको भी ये बहुत पसंद आएगी। तो चलिए रेसिपी को फटाफट से स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए यहाँ पर मैंने ले लिया है 1500 ग्राम यानी कि डेढ़ किलो कच्चे आम, जिसके छिलके मैंने उतार लिए हैं और अच्छी तरीके से उसे धोकर मैंने इस तरीके से लंबा लंबा उसे काट लिया है। इसके बाद हम एक बड़े साइज़ का बर्तन लेंगे, उसमें हम आम को डाल देंगे। उसमें हम ऐड करेंगे तीन ग्लास पानी। इसे हमें गैस पर पकाने के लिए चढ़ा देना है, जिसे हम ढककर 20 मिनट के लिए फुल फ्लेम में पका लेंगे। जब तक आम पक रहा है तब तक हम इसकी चाशनी की तैयारी कर लेते हैं। इसके लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ तीन बड़े कप गुड़ और डेढ़ कप मैंने यहाँ पर पानी का इस्तेमाल किया है, यानी कि जितना मैंने गुड़ लिया है उसका आधा मैंने यहाँ पर पानी लिया है। इस चाशनी को हमें पकाना नहीं है दोस्तों, हमें सिर्फ इसे गुड़ और पानी को मिलाना है। और इसके बाद आप इसे छान लीजिए, जिससे कि इसमें जो कंकड़ होंगे वो निकल जाएंगे। 20 मिनट पकने के बाद आम जो है वो पककर रेडी हो चुका है। आप देख सकते हैं इस तरीके से फोर्क की मदद से आप इसे चेक कर सकते हैं। इसके बाद हम जो एक्स्ट्रा पानी है उसे निकाल देना है। इसके बाद हम एक कढ़ाई लेंगे, उसमें मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ तीन बड़े चम्मच घी। अगर आप चाहें तो इसे तेल से भी बना सकते हैं, लेकिन घी से स्वाद दोस्तों इसका अलग ही आता है। इसके बाद मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ एक बड़ा चम्मच ज़ीरा। ज़ीरा जब अच्छी तरीके से चटक जाए फिर हम इसमें ऐड कर देंगे आम को। आम को डालने के बाद हमें इसे पाँच मिनट तक भून लेना है, या फिर आपको तब तक इसे भूनना है जब तक इसमें हल्का भूरा रंग ना आ जाए। ये सारा प्रोसेस हमें फुल फ्लेम में करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आम जो है वो हल्के से भुन चुके हैं। इसके बाद मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ चाशनी गुड़ की, जो हमने बनाकर रखी थी। इसे डालकर हमें दस मिनट पका लेना है। इसके बाद मैं यहाँ पर red food colour add कर रही हूँ। ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो इसे ना डालें। इसके बाद हम यहाँ पर एक घोल तैयार कर लेंगे, जिसके लिए मैंने यहाँ पर दो चम्मच chawal ka ata लिया है। थोड़ा सा पानी डालकर हम पतला घोल तैयार कर लेंगे। उसके बाद हम इस घोल को आम में ऐड कर देंगे। घोल को डालने के बाद हमें चम्मच को अच्छी तरीके से चला लेना है ताकि वो एक जगह जम ना जाए। इसके बाद हमें ढक कर के गुराम को 20 मिनट के लिए पका लेना है। मैं यहाँ पर ilaichi powder का इस्तेमाल कर रही हूँ, अगर आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। 20 मिनट के बाद आप देख सकते हैं गुराम जो है वह पककर बिल्कुल रेडी हो चुका है।
आप देख सकते हैं ये काफ़ी गाढ़ा हो चुका है। इसी कंसिस्टेंसी तक हमें इसे पकाना है। आप चाहें तो इसे पूड़ी या पराठे के साथ सर्व करें या फिर चाहें तो फ्रिज में ठंडा करके खाएं। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो दोस्तों, आप भी यह रेसिपी ज़रूर से ट्राई कीजिए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक भी ज़रूर।